नमस्कार किशान वायों एक बार पिर स्वागत है आपके अपने चनल टेक्निकल दिव में अचनक पटाके से जल गया हाथ तो क्या करा है प्रात्मी को चार इसकी बीडियो आज की बीडियो में यही जानकरी हम देंगे पटाकों से जल जाने पर प्रभावित इस्तान पत्तुरं तुलसी की पत्तियों को पीश कर इसकी रश का पेश्ट तचापल लगाएं तुलसी की पत्तों को रश्ट तचा को सीतुलता देने के साथ ही जलन को भी कम करने में करगर होता है दीपवली का तवर अपने सांठे रो लेकर आता है दियों की रोशनी से हर दिशा जगमगा उपती है लेकिन प्यार कुछी और मिठास और अपने पर इस्तवार में कई बार आते स्वाजियार कुछ लोगों को पटा के जलाने में हुई लापरवाई खलन डाल देती है हनिकार क्राशनों से पटाकों को जलाने से प प्रात्मी को पचार कि रोप में इसके लिए अंग पर अदना पानी डालें इसके अलावादी पाटा के जलाने पर आपके हाथ या पैर में चला है तो ठंडे पानी में थोड़ी देर के लिए डोगो कर रख सकते हैं और इसके बाद सीगररी चिकेससे संपरकें दूसरा यह नारियल का तेल लगाना एक अच्छा विकल्ब हो सकता है क्योंकि नारियल का तेल जलन को कम करने में कारगर होता है प्रभावित भाग पनारियल देर लगाने के बाद तुरन डाक्टर से संपर्क अफशक करें पाजबा चोथा आपको बता देते हैं आलू गाजर का रश जले हुए अंको जलन को कम करने में आलू और काजर का रश भी फाइदेवन होता है इसलिए प और अनिकी सान में आपको साथ जयर करें नहीं आपको